है वो एलो एवरीवन वेलकम टु माइव लॉग दिखे मैं स्टार्ट कर रही हूं आज से नियू माइसल्स तोनी चैनि और जो मेरा व्लोग रहेगा चैनल रहेगा वो रहेगा प्रीत का आशियाना जिसमें प्रीत का आशियाना में आपको मेरे जो भी मेरी फैमिली है या जो मेरा घर है जो मेरा रहना है या जिस तरह से भी मैं घर में वर्क करती हूँ मैं आप लोगों किसे सारा शेयर करूँगी तो प्लीज मेरे व्लोग को आप प्लीज शेयर करना मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना और प्लीज फोलो जरुमारोगों के लिए कुछ अच्छे अच्छे tips लेकर आएंगी तो आज जो मैं लाई हूं आप लोगोगों के लिए देखिया यसे मैं लेकि आई हूँ जैसे आप सरसो हैं देखिया सरसो अब और एक महीने बाद आपको मिलना बंद कर दूखे हैं पन्जापिया संब्स्राइब को बहुत। उता कई आप करके रखा हुआ है और नेक्स्ट एयर के लिए भी मैंने प्रिजर्व करना स्टार्ट कर दिया है अभी मेरा दिखें नेक्स्ट एयर का ही प्रिजर्व जो मैंने किया वाता लास्ट एयर का वो ही अभी मैं यूज कर रही हूं इस एयर मैंने अब जो इस सीजन में था मैंने सा साथ सब्सक्राइब होगी किश important कि पावड टार देचन के नाम से मेरा अभी सेशन ओढyang के नाम से मेरा ignsा पर पेज भी है आप देखें। बहुत अच्छे कलेक्शन निखाते जिसमें कास्मेटिक हो गया स्टेशनरी हो गया आपका पर किश का क्लेक्शन होगा किट्स के gesprochen हो गये या नॉर्मल सुक्त वर्ट सूंट और आपका जूरी ओगई मेम अल्टी मतब कलेक्षन होती है मैं पर आंब मुझे 아닙ische splitting में आप पर भी उनपलब्स न कर सकता है और वरी यरीजिनेंबल सोब दिए मैं व्लोग इसलीं था किया क्योंकि जो मेरे पास tips है देखे सब लोग share नहीं कर पाते हैं बहुत लोगों के पास होते हैं tips बट वो share नहीं कर पाते हैं तो मैं ये चारी हूँ कि मेरे जो tips है मैं आप लोगों तक पहुंचाऊं या जो मेरे experience है life को लेकर या कुछ भी या मुझे अपनी family को लेकर कैसे deal करना है या आपने जो भी छोटे छोटे चोटे experience है वो मैं share करना चाहूंगी इस vlog के माद्यम से इस video के माद्यम से तो please अगर आप लोग मेरे से जुड़े रहना चाहते हैं tips जानना चाहते हैं तो जरूर देखिए जरूर मेरे लोग को देखे subscribe कीजिए चैनल को मेरे फोलो कीजिए तो मैं मेरा जो रहेगा वो रहेगा परीट कलेक्शन का आशियाना से रहेगा जिसमें आशियाना में आप लोगों को बहुत अच्छी चीज़े में बताऊंगी ठीक है और मेरे आशियाना से जुड़ी हुई related चीज़े भी आप लोगों से शेयर करूंगी वैसे आज के व्लोग में जो मैं आपको दिखाऊंगी वो दिखाऊंगी मैं आपको साग की रेसिपी साग की रेसिपी सारे ही जानते हैं पर प्रिजर्व कैसे रखना है उसे एक साल के लिए वो मैं आपसे शेयर करूंगी I think आप लोगों को ये टिप्स बहुत पसंद आएगा ये व्लोग मैंने स्पेशली साग के लिए इसलिए बना है क्योंकि सीजन ओफ हो रहा है और मैंने ये प्रिजर्व करना स्टार्ट कर दिया तो ठीक है आज मैं देखिए चोटा सा व्लोग बनाऊंगी ज़्यादा बड़ा नहीं बना पाऊंगी तो मैं आप लोगों को वो शेयर करूंगी कि कैसे आप उसे प्रिजर्व कर सकते हैं और क्वांटिटी भी मैं आप लोगों को साथ के साथ बताऊंगी कि मैं क्या की यूज यूज करती हूं उसमें सरसू का साग में मैं पलक मेथी बत्वा एंड चना और मेथी ठीक है यह सब मैं यूज पलक लेकर उसे क्लीन कर लिया है दो लिया है अच्छे से कम से कम पांच से चे पाणी में उसे मूझे लिया है ताकि मैं ती हमिचिए निकल जाए उसında और मैंने उसके क्वांटिटी wenn मैं मैं में कर दूँगी कितनी क्वांटिटी रखनी है अगर आप मेरे से quantity अलग से जाना चाहते हैं तो मुझे message कर सकते हैं और उसके बाद मैं आप लोगों को बताती रहती हूँ कि उसे क्या क्या procedure उसका कैसे चलेगा आई तिंग वो दो तिन स्टेप में बताऊंगे एक स्टेप में नहीं होगा आपको शायद आवाजारी होगी सीटी बजने की ठीक है अवाजारी होगी मैं आप लोगों को दिखा देती है यह देखे पूरा मेरा procedure चल रहा है यह देखे दो कूकर में मैंने समान रख दिया है और इस तरह से रख दिया है और उसके बाद क्या करना है वह मैं आप लोगों को नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट स्टैप पर बताती हूं चलो जी मिलते हैं साग मैंने मंगवा कर साफ करके दो कर अब मैंने इसे कूकर में एड़ कर लिया है जिसमें मैंने सरसों है पालक ह इसमें टाल दिया है तो अब मैंने इसमें डाला है इसमें लसं काफी सारा डाला यह तो नहीं है मैं डाल चुकी हूं इसमें और अद्रक डाला है इसमें हरी मिर्चे डाली है इसमें आप लोग इसे तो जैसे मैंने कम से कम इतना लशन फेम करते हैं और डौर यूचे प्रेटी करने में 넘ोड़ते बीडी ही तौर वालेया है, करी मिर्च ब्रकाइब में थीका पानि अन्य पते जाती है shorts सभी औस वाइज चाहिए या प्रशाच साथ 46 अब हम वाग तो यािए सभी अवर्येश को सब्सक्राइब ऑम किल जो करेंगे की ऑघ्वा दॉसकान टीक सर्सुल गज्वाओ तो ने हो arguments यह मेंदा आप इससे और इसमें थोड़ा से मक्की का अटा डालेंगे डालो मक्की का अटा मक्की का अटा साथ साथ प्रांठे भी बन रहे हैं यह देखो जी हमारे प्रांठे भी रेडी हो रहे हैं मुली और मेथी के प्रांठे रेडी हो रहे हैं यह देखिए ठीक है हमारे मुली और मेथी के प्रांठे रेडी हो रहे हैं साथ साथ यह भी हो रहा है यह देखिए डली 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 तोड़ा सा और तोड़ा सा और तोड़ा सा और हां जी बस अभी से दोड़ा सा मैश कर देंगे अच्छे से और इससे पकाएंगे पानी सूप गया है अलका सा पानी डाल लेंगे डालने की जुरत पड़ेगी तो इससे अच्छे समेश करेंगे और कम से कम आदा पुना गंटा 40 से 45 मिनट इसे इसी तरह से पकाएंगे हम धक देंगे और थोड़ी थोड़ी देयर चलाते रहेंगे 20-15 मिनट और इसे अब धक देंगे अब हो गया है हमारे साघ रेडी यह ठंडा और अब हम हम इसे करेंगे मिक्स गईन ठीक है की बज़ना विद्फ चूंकि बटि इसनुधि करते हैं अजी देखे आप मैं आपको नेग्स्ट पता रही हूं कि आप को क्या गरना है यह तरह नहीं था से आपका य साग रेड़ी हो गया था किहां इस तरह अच्छे से पका लिया है, कम से कम एक घंटा मैंने इसे पकाया है, और उसके बाद मैंने इसे एक स्पून की हल्प से, ठीक है, आप लोगों को मैं बता देती हूँ, एक स्पून की हल्प से मैंने इसमें ट्रे में एक आइस ट्रे लेंगे, आप उसे आप खाली करेंगे, और इसे फिल करँके याद्प से आप इसे फिल कर सकते हैं बहुत अक्छे से ये फिल हो जाएंगे ऐक इस तरह से आप एक स्पून के हर एक इसे कर दें оказ pissed करने के बाद इसे ओविर्णाइट है फ्रीजर में लगा लगा दें मैं next बताती हूँ जो मैंने last year जो मैंने last year किये थे reserve किये थे वो मैं आप लोगों को बता देती हूँ यह देखे next दो देखे ये वाले जो हैं ये इस तरह से ये मेरे पास जो पड़े हुए हैं ये देखे आप चाहें तो ये देखें इस फॉम में भी ने कर सकते हैं ये देखें इस तरह से ये जाएगा और ये अगर आपके पास कोई प्लास्टिक कंटेनर है आप उसमें भी डाल सकते हैं ये देखें या फिर ये ये देखें ये जो मैंने वो किये थे आइस ट्रे में जो जमाए ठीक है उसके बाद जब आप लोगों को इसको बनाने के लिए बाहर निकालना है तो आप एक गंटा पहले से बाहर निकाल के रख देंगे ये soft हो जाएंगे और अप्ता तड़का लगाई हराम से से बना सकते हैं ठीक है आपको मैंने procedure बता दिया है ये जो मैं आप लोगों को फरक नहीं आएगा तो प्लीज आप इस चीज को जरूर फोलो करना इस टिप्स को जरूर अजमा कर देखना इस तरह से आप फ्रीजर में इसे लगा देना और आप एक साल तक अराम से इसे खा सकते हैं तो ये था मेरा आज का पूरा व्लॉग जिसमें मैंने आप लोगों को ये बताया कि आप साथ को किस तरह से पूरे साल के लिए प्रिजर्व करके रख सकते हैं आप ये ट्राई जरूर करके देखना और अगर आप लोगों को पसंद आता है तो कमेंट बॉक्स में डालकर जरूर कमेंट करके बताना कि क्या आपको ये टिप्स अच्छा लगा और इसका कुछ वायदा हुआ आप लोग जरूर ये ट्राई कीजेगा और मैं नेक्स्ट व्लोग में आप लोगों को कुछ और अच्छा नया टिप्स दूंगी तो प्लीज मेरे चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजेगा अगर आपको नयने टिप्स चाहें ओके थैंक्यू चल करेंगे टेस्ट कैसा लगता है और आप लोगों को टेस्ट करके बताएंगे कि ये कैसा है बहुत ही टेस्टी है इसमें डाला है मैंने धनिया इसमें डाली है मैंने मेती अजवाइन नमक और ये है बटर जो कि मैंने घर पर ही निकाला है उसका भी मैं आपको बता दूंगी कि कैसे कैसे निकालना है ठीक है